गौरी देवी राजकी ये महिला महाविद्याले में बीएस्सी भागतिरतिय की छात्राओं का स्वागत हुए बच्चों प्राणी सास की कक्षा में मैं डॉक्टर वियन पांडे आपको दुतिय प्रस्ण पत्र इकोलोजी और इन्वामेंटल बायलेजी पढ़ा रहा था इसमें हमने रारंभिक लेक्चर्स में इकोलोजी का सामान्य परिजय इसका इसकोप इसकी साखाएं तता इसके इतिहास का अध्यान किया था अब हम अगले टॉपिक में आजयविक और जयविक कारकों का अध्यान करेंगे एबायोटिक और बायोटिक फैक्टर्स बच्चों हम जानते हैं कि हमारे वातावरण में दो प्रकार के कारक पाए जाते हैं कुछ तो इसमें से जीवित हैं और कुछ अजीवित हैं Living and Non-Living जो Non-Living factors हैं उनको A-Biotic या अजैविक कारक काते हैं जो Living है उन्हें Biotic या जैविक कारक कहा जाता है इन ही कारकों की परसपर क्रिया से हमारा Ecosystem या परिकंत्र संचालित होता है देखने में भरे लगता हो कि हमारा वातावरण इस्थिर है लेकिन ये वातावरण इस्थिर नहीं है ये अत्यंत्र गतिशील है, डाइनमिक है प्रतेक छण पौधों में फोटो सिंथेसिस की क्रिया होती रहती है रेस्पाइरेशन की क्रिया सभी पौधों जन्तुओं में होती रहती है विविन जन्तुओं पौधों में भोजन की क्रिया उचसरजन की क्रियाएं, विविन प्रकार की क्रियाएं निरंतर चलती रहती है और इस तरह से एक गतिशी या डायनमिक परितंत्र बनता है जिसे एकोसिस्टम करते हैं तो हम देखते हैं कि दोनों प्रकार के घटक जो आजयविक हैं और जयविक हैं उनका क्या स्कोप है उनके क्या किस प्रकार से वो कारे करते हैं कि एकोसिस्टम चलता है सबसे पहले अजयविक कारकों की बारे में बात करते हैं वातावरण के अजयविक कारकों को दो भागों में बांटा जा सकता है एक तो क्लाइमेटिक फैक्टर्स जो की वातावरण से संबन देते कौन-कौन से ये फैक्टर्स हो सकते हैं एयर अर्थात वाय, तापमान अर्थात उसमा या गर्मी, हुमिडिटी, वातावरण में उपस्तेत नमी या आर्दरता और सूर्य का प्रकास, सनलाइट, ये वातावरणी ये कारक है, इनको क्लाइमेटिक फैक्टर्स काते हैं, इनहीं के प्रभाव में विशिष्ट प्रकार का वातावरण उत्पन होता है, कहीं पर अधिक सूर्य का प्रकास से कहीं कम है, कहीं गर्मी अधिक है, कहीं वायू की तीवरता कम है, कहीं अधिक है, वायू में गैसों का अनुपात भिंद भिंद प्रकार से अलग-अलग इस्थानों पर बन सकता है, तो ये वातावरणी कारक है दूसरे प्रकार के कारकों को अजयमिक कारकों को E-DEFIC अर्थाथ भूमी से जुड़े हुए स्वाइल से जुड़े हुए कारक कौन कौन से हैं देखते हैं म्रिदाया मिट्टी सबसे बड़ा फैक्टर है दूसरा बड़ा प्रकारक है जल तीसरा बड़ा कारख है मिनरल्स खनिच तत्तो जो पाए जाते हैं और ग्रेविटेशन गुरुत तो बल जो पृत्वी में पाए जाता है ये पृत्वी से जुड़े हुए कारख हैं तो आप ये का सकते हैं कि दो प्रकार के अजेवी कारख हमने दिये एक वातावरण से जुड़े हुए वायू से जुड़े हुए या आसमान से जुड़े हुए और दूसरा पृत्वी से जुड़े हुए ये विभिन कारख जो कि वातावरण से जुड़े हुए हैं या पृत्वी से जुड़े हुए हैं ये परस पर क्रिया करते हैं, और इनके क्रिया के क्या परिणाम हो सकते हैं, इनको देखते हैं, इनकी क्रिया से तूफान उत्पन्न हो सकता है, वाविके दबाव में भिन्नता उत्पन्न होने से तूफान, साइकलोन या चक्रवात, इस प्रकार से स्टार्म्स और साइकलोन, तूफान और चक्रवाद उत्पन्द हो सकते हैं इन्हीं की विभिन प्रकार की क्रियाओं से बरसात हो सकती है रेनफाल तो कहीं अधिक रेनफाल होगा कहीं कम होगा कहीं नहीं होगा इस तरह से विभिन प्रकार का वातावरन प्रतवी पर बनेगा इन्हीं वातावरन ये कार की पर कारकों की क्रिया से पारु कि और ऐलब।-प्रकовых送前 की किritवी पर विभिन-प्रकार के भुकंप आ सकते हैं ब्राटे वेली मीफिर प्रकार के जॉरला मुखी का मनना और फटना jade Cam Car कारकों की क्रिया से कहीं पर पानी का तेज प्रवा होता है वायू का तेज प्रवा होता है और इसके कारण मिर्दा का आप घटन स्वाइल इरोजन होता है स्वाइल इरोजन से विविन प्रकार की मिट्टी बनती है अलग अलग प्रकार की स्वाइल बनती है स्नोफाल हो सकता है कहीं पर बर्फ गिरेगी कहीं नहीं गिरेगी और इन्हीं के क्रिया सीलता से कहीं पर पहाड बन जाएगा परवत माउंटेन कहीं जील बनेगा कहीं नदी बनेगा अलग अलग प्रकार की भोगोलिक रचनाओं का निर्मार भी ये कारखी मिल करके करवाते हैं मिट्टी का पीच मिट्टी अलकलाइन होगा क्षारी होगा या आमली होगा एस्रिक होगा या अलकलाइन होगा यही फैक्टर्स तै करते हैं इसी तरह जल का पीच क्षारी या आमली होना ये भी यही factors, यही कारक्त तै करते हैं तो इस प्रकार से विभिन नुवातावर्ड ये कारकों के आपसी क्रिया से ये मैंने आपको बताए कि ये ये परिणाम उत्पन हो सकते हैं अब हम बात करते हैं जैविक कारकों की जैविक कारकों में तीन समूह बनाए जा सकते हैं, एक तो आटो ट्रॉप्स जो अपना पोजन स्वयंग तयार करते हैं, अपना भोजन स्वयंग बनाते हैं, जिनमें सभी प्लांट्स आ जाएंगे, दूसरा हेटरो ट्रॉप्स, हेटरो ट्रॉप्स वो हैं जो अपना भोजन स्वैंग नहीं तयार करते हैं इन्हें दूसरे जीवों से अपना पोशन प्राप्त करना होता है तो बिभन एनिमल्स इसमें आ जाएंगे और तीसरा आठ ड्रेक्टिशी लोर्स जो मृतोप जीवी प्रकार के पौधे या जन्तु हैं वो इस कटेगरी में आ जाएंगे तो ये इनके पोशन के तरीकी क्यादार पर तीन प्रकार के जैवी कारक हो गए जैवी कारकों की परस्पर क्रिया से क्या हो सकता है इनकी परसपर क्रिया किन रूपों में सामने आ सकती है एक तो प्रिडेशन के रूप में जीव द्वारा जीव को खाया जाना तो यह सबसे बड़ा फैक्टर है प्रिडेशन जिसमें एक बायोटिक फैक्टर दूसरे बायोटिक कंपोनेंट को भोजन के रूप में प्रियोग करता है बाद में जब हम एको सिस्टम का व्यापक अध्यान करेंगे तो देखेंगे कि इनमें प्रोडूसर के इसमें कंजूमर विभिन प्रकार के आते हैं पहली जो आटos tours ठे उनको प्रोडूशर कहते हैं और hetero tops को conjumer कहते हैं विभेन वर्गों के conjumer या उभोगता इसमें आ जाते हैं consumers किस प्रकार से बोजन प्राप्ट कर सकते हैं एक तो predation हुआ दूसरा परजीवित और पेराशीटिज्म पेरा सिटिज्म के द्वारा भी पोसर प्राप्ट करते हैं विविन जीवों के बीच में पारस पर एक कॉम्पटीशन होता है संसादनों के उपलगता अगर कम है तो परस पर प्रतियोगिता होती है कॉम्पटीशन उनमें होता है संसादनों को प्राप्ट करने के लिए है, mutualism के रूप में हो सकता है, commensalism के रूप में हो सकता है, इनका व्यापक चर्चा आगे करेंगे, यह women रूप हो सकते हैं, जिनके द्वारा biotic factors एक दूसरे के साथ क्रिया करते हैं, अब जैविक और अजैविक कारखों की क्रिया क्या परिणाम हो सकता है, यह देखते हैं, effect of interaction of abiotic and biotic factors, एक तो सबसे बड़ा जो interaction है, जैविक और अजैविक के बीच में वो है photosynthesis, प्रकास translation, इसमें जैविक तक तो पौधे हैं और अजैविक तक तो carbon dioxide, water और sunlight है, यह परस्पर क्रिया करते हैं, photosynthesis कहलाती है यह क्रिया, और इस क्रिया के परिणाम सुरूप, विविन प्रकार के कार्बनिक तक्तो, proteins, carbohydrates, lipids, cholesterol, बहुत से प्रकार के कार्बनिक तक्तो, इस photosynthesis नाम की क्रिया के द्वारा बनते हैं, और एक तरह से हम कह सकते हैं कि बायो मास, जयो भार उत्पन हो सकता है, अजीवित तत्यों को, जीवित तत्यों, अजयविक या इनार्गेनिक तत्यों को, और्गेनिक तत्यों के रूप में बदल दिया जाता है, इसी तरह से कीमो सिंथेस, विविन प्रकार के बैक्टीडिया आदी, कीमो